किसान भायों मद्य परदेश में दिखेगा दाना चक्रवात का असर इन जिलों में होगी जोरदार बारिस किसान भायों मद्य परदेश के मोसम में बदलाव आने वाला है और दिवाली से पहले मद्य परदेश के मोसम के दो रंग देखने को मिलने वाले है किसान साथ मध्य प्रदेश के मोसम से जुड़ी वी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिए जो नए साथी हमारे चीनल पर नए हो चीनल को सब्सक्राइब कर लीजे वीडियो को अन्य किसान भायों तक भी शियर कीजिए किसान भायों एक तरफ मांसून की विदाई के बाद ठंड का असर दीरे दीरे बढ़ने लगा है वही दूसरी तरफ चक्रवात डाना के प्रबाव और नए सिस्टम के सक्री होने से पूर्वी मध्य प्रदेश में 25 अटुमबर से बारिस होने की संभावना बताई जा रही है एक्टिव हो रहा है जिसके प्रबाव से 25 अटुमबर से पूर्वी मध्य प्रदेश में एक बार फिर से गरत चमे के साथ बारिस होने का अनुमान है इसके साथ ही इंदोर संभाग में भी बारिस की गतिवीद्या देखने को मिली है किसान बैयों बीते बुद्वार को भी बेतुल हर्दा बुरहानपूर खंडवा खरगोन बढ़वानी रतलाम मनसोर नीमच सिवपुरी जिलों में कहीं कहीं पर गरत चमे के साथ बरसाथ का अलट जारी किया गया था इसके लवा बुरहानपूर खंडवा खरगोन बढ़वानी मनसोर नीमच जिले में कहीं कहीं पर बरसाथ की गतिवीद्या या बादलों की आवाजबी देखने को मिली है किसानबयो वर्तमान में परदेश में अलग-अलग स्थानों पर बनी तीन मोसम परनालिया जिसके चलते पूर्वा मध्य बंगाल की खाडी में एक एदबाव का सेत्र बना हुआ है जिसके चलते परदेश के अधिकांस हिस्सों में नमी आ रही है जिससे बारेश की गतिवीद्या देखने को मिल रही है 25 अटुमबर की सुबह ओडिसा के पूरी के टट से एक चक्रवाती तूपान टकरा सकता है जिसका असर पूर्वी MP में दिखाई देगा यानि कि किसान भायो एक बार फिर से मद्य परदेश के मौसम में बदलाव आने वाला है और परदेश के पूर्वी हिस्सों में बारिस की गतिवीद्या 24 से 25 अटुमबर के बाद देखने को मिल सकती है आपके यहां का मौसम केसा है आप मद्य परदेश के किस जीले से रहते है कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें जहानकारी अगर पसंद आयो तो वीडियो को अन्य किसान भायो तक भी शियर करें धन्यवाद